सो हेलो गाइज़, कैसे हैं? आई होप कि आप अच्छे होंगे। तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे एक रेडमी का फ़ोन है और ये फ़ोन कंप्लीट डेड है। तो अगर मैं यहाँ पे पावर की प्रेस करता हूँ तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है वो यहाँ पे ऑन नहीं हो रहा है, कोई भी जो हलचल है वो फ़ोन के अंदर देखने को नहीं मिल रही। तो एक बार फिर से हम यहाँ पे जो बैटरी है उसको कनेक्ट करते हैं और उसके बाद देखिए गाइज़ मैं यहाँ पे चार्जिंग से कनेक्ट कर रहा हूँ फ़ोन को, और फ़ोन के अंदर कोई भी वाइट ब्लिंकिंग वगैरह या फिर चार्जिंग का लोगो कुछ भी नहीं आ रहा। फ़ोन कंप्लीट डेड है। हालांकि इसके अंदर जो फोल्डर है वो नया लगाया है किसी दुकानदार ने और उसी ने मेरे पास ये सेंड किया है, लेकिन ये फ़ोन अभी ऑन नहीं हो रहा। तो हम पहले इसकी जो शॉर्टिंग है उसको चेक कर लेते हैं कि फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग है या फिर नहीं है। तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं एक साइड की जो रीडिंग है वो 450 प्लस आ रही है और दूसरी साइड अगर मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ तो 1500 प्लस आ रही है, यानी फ़ोन के अंदर कोई भी जो शॉर्टिंग है वो यहाँ पे नहीं आ रही। और अगर मैं यहाँ पे थर्म और आईडी की जो लाइन है उसको यहाँ पे चेक कर पा रहा हूँ तो यहाँ पे भी जीआर यहाँ पे अच्छे कंडीशन के अंदर आ रहा है। तो फ़ोन के अंदर कोई भी जो शॉर्टिंग वो देखने को नहीं मिल रही। तो गाइज़ एक बार हम फिर से जो चार्जिंग केबल है उसको कनेक्ट करते हैं और हम वी बैट पे वोल्टेज है उसको चेक करते हैं कि क्या बन रहा है वी बैट पे वोल्टेज। तो पहले हम क्या करते हैं वी बस चेक करते हैं तो पाँच वोल्टेज वी बस बन रहा है और यहाँ पे वी बैट पे कोई भी जो वोल्टेज है वो नहीं मिल रहा। तो वी बैट पे इसमें मिलेगा भी नहीं, वो बैटरी लगाने के बाद बनता है, क्योंकि गाइज इस फ़ोन के अंदर पी एम आई छः सौ बत्तीस लगी हुई है। तो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि इस फ़ोन के अंदर कौन सी आईसी लगी है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसके अंदर पी एम आई छः सौ बत्तीस लगी है, जो कि हमारी एक चार्जिंग आईसी है, D C to D C converter I C है और इसमें एल सी डी बायस होता है, फ्लैश लाइट होती है, वाइब्रेट का सेक्शन होता है, चार्जिंग का सेक्शन होता है, तो काफ़ी सारे सेक्शन होते हैं और इसी से हमारा वी पी एस पावर बनता है। तो यहाँ पे मैं जो चार्जिंग केबल है उसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो एक बार हम इसकी वी बस इनकी जो लाइन है उसको चेक करेंगे कि पाँच वोल्टेज यहाँ पे आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं। तो अभी तो कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा, देखिएगा इस कुछ भी वोल्टेज नहीं आया। तो एक बार फिर से चार्जिंग केबल अच्छे से लगा देते हैं और उसके बाद चेक करते हैं। देखिएगा इस यहाँ पे पाँच वोल्टेज यानी पाँच वोल्टेज इस कैप्स पे आ रहा है, इसका मतलब इस आईसी के अंदर पाँच वोल्टेज तो जा रहा है। अगर मैं वी पी एच की जो कॉयल है उस पर चेक कर पा रहा हूँ तो देखिएगा इस फ़ोन के अंदर वी पी एच ही नहीं बन रहा, ठीक है। वी पी एच की जो कॉयल है उस पर देखिए zero point five three eight ऐसे करके कुछ वोल्टेज आ रहा है जो कि काफ़ी लो वोल्टेज है। और वी पी एच हमारा होना चाहिए थ्री पॉइंट सेवन से लेके फोर पॉइंट टू वोल्टेज, लेकिन इस फ़ोन के अंदर जो आईसी लगी है पी एम आई छः सौ बत्तीस उससे वी पी एच ही नहीं बन पा रहा, ठीक है। यानी कि ये जो आईसी है इसके अंदर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हमें देखने को मिली है। तो पहले हम फ़ोन के अंदर वी पी एच है उसको डन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए गाइज अगर मैं आपको दिखाऊँ तो आईसी पे किसी ने शायद हीट भी दिया होगा।
ऐसा लग रहा है हीट दिया गया है। तो पहले हम जो वी पी एच लाइन है उसको डन करेंगे और उसके बाद अगर प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है तो काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद भी अगर प्रॉब्लम बनी रहेगी तो आगे की जो प्रक्रिया उसको हम कंप्लीट करेंगे। लेकिन पहला हमारा प्राइमरी जो वोल्टेज होता है गाइज वो है वी पी एच पावर। तो वी पी एच पावर इसके अंदर नहीं बन रहा है, यानी कि पाँच वोल्टेज आई सी के अंदर तो इंटर कर रहे हैं, लेकिन आउट के अंदर वी पी एच पावर जो निकलना चाहिए थ्री पॉइंट सेवन से लेके फोर पॉइंट टू वोल्टेज वो नहीं निकल रहा है। काफ़ी डाउन जो वोल्टेज है वो हमें देखने को मिल रहा है। तो एक बार हम पी एम आई छः सौ बत्तीस को चेंज करेंगे, क्योंकि हमारा जो फर्स्ट स्टेप रहेगा वो यही रहेगा कि हम आई सी को चेंज करें। क्या पता आई सी के अंदर प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से वी पी एच पावर हमें देखने को नहीं मिल रहा। तो चलिए गाइज फटाफट से जो आई सी है उसको चेंज कर देते हैं। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, जब भी गाइज अगर आप कोई भी जो आई सी है उसको रिमूव कर रहे होते हैं बोर्ड से, तो एक बार हल्का सा जो फ्लेक्स है वो डाल लेना है। इस आईसी के नीचे शायद फ्लेक्स पहले से किसी ने डाला है, हीट किया गया होगा, तो मैंने यहाँ पे नहीं डाला। लेकिन आपको कोई भी आईसी रिमूव कर रहे हैं आप तो पहले फ्लेक्स डालना है, उसके बाद आपको हीट देना है। और जब तक हीट देना है जब तक आपके जो आईसी है वो मेल्ट ना हो जाए। देखिए गाइज मैंने हल्का सा पुश किया, देखिए, और उसके बाद मैंने आईसी को हटा लिया। यानी कि पहले आपको आईसी को हल्का सा पुश करके देखना है कि आईसी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है या फिर नहीं हुई है। जैसे ही आपको लगे कि आईसी पुश हो रही है तो उस टाइम आपको आईसी है उसको रिमूव कर लेना है। ऐसे करेंगे तो गाइज कोई भी जो बोर्ड है उससे कोई भी जो प्रिंट है वो डैमेज नहीं होगा। और गाइज जब भी आईसी के नीचे के टिप्स आप क्लीन कर रहे होते हैं तो उससे पहले गाइज आप जो आईसी के टिप्स हैं उन पर अच्छे से जो फ्लेक्स है उसको डाल दें और उसके बाद आप डीसोल्डर वायर का यूज़ करें। और डीसोल्डर वायर और आयरन दोनों अच्छी कंडीशन के अंदर होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, जिससे गाइज अगर आप काम करते हैं तो आईसी के नीचे का जो प्रिंट है वो एक भी डैमेज नहीं होगा। और हल्का सा जो फ्लेक्स है अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आपका डीसोल्डर वायर आईसी के नीचे के जो टिप्स हैं उन पर चिपकेगा नहीं और कोई भी जो प्रिंट है वो डैमेज नहीं होगा। तो देख सकते हैं आप वीडियो के अंदर मैं कितनी अच्छी अच्छे से मतलब जो आईसी के टिप्स हैं उनको क्लीन कर रहा हूँ और काफ़ी आसानी से, और कोई भी जो प्रिंट है वो यहाँ पे डैमेज नहीं हुआ। मैंने अच्छे से आईसी है उसके टिप्स को क्लीन कर दिया है। तो इस तरीके से अगर आप काम करेंगे गाइज तो आप किसी भी आईसी को निकाल लेंगे और रिबॉल करके भी लगा देंगे और किसी भी आईसी को आप चेंज कर लेंगे। देखिए कोई भी जो प्रिंट है वो यहाँ पे डैमेज नहीं हुआ, आप देख सकते हैं अच्छे से क्लीन हो चुका है। तो इस तरीके से गाइज आपको काम करना होता है। अगर गाइज आप आने वाले वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए। तो देखिए गाइज आईसी को हमने अच्छे से क्लीन कर लिया, उसके बाद हम आईसी फिक्स करने जा रहे हैं। लेकिन आईसी जब भी आप कोई फिक्स कर रहे होते हैं तो उससे पहले आपको हल्का सा जो फ्लेक्स है वो आईसी के नीचे के जो टिप्स हैं उन पर डाल देना है, ठीक है। और उसके बाद आईसी को आपको यहाँ पे फिक्स करना है। और अगर गाइज आप यहाँ पे फ्लेक्स ज़्यादा डाल देंगे तो आपकी जो आईसी है वो इधर उधर चली जाएगी, तो हल्का सा फ्लेक्स डालना है ताकि आपकी आईसी है वो अच्छे से फिक्स हो जाए। देखिए मैंने यहाँ पे हल्का सा फ्लेक्स डाला और आईसी के आईसी का जो यहाँ पे एरो बना हुआ है, मतलब कि आईसी की जो साइज़ बनी हुई है उसमें मैंने यहाँ पे फिक्स कर दिया।
और उसके बाद हम इस, इसके ऊपर हीट देंगे, ठीक है। हीट गाइस जब भी आप कोई आईसी फिक्स कर रहे होते हैं तो उसके ऊपर आपको 30 से 40 सेकंड हीट दे के रखना है। और हल्का सा जब आईसी मूव करे, आपको लगे कि आईसी मूव हुई है, उसके बाद गाइज आपको क्या करना है कि हल्का सा जो फ्लेक्स है वो आईसी के साइड के अंदर डाल देना है, ठीक है। अभी देखिए मैंने हल्का सा आईसी के साइड में फ्लेक्स डाल दिया और उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, देखिए मैं आपको बता दूँ, देखिए हल्का सा फाइनल आपको पुश करना है। देखिए मैंने हल्का सा फाइनल आईसी को पुश किया, यानी कि हमारी जो आईसी है उसके नीचे के जितने भी बॉल हैं वो आईसी के नीचे के जो टिप्स हैं उन पे अच्छे से चिपक चुके हैं। और फाइनल टच करने का मतलब ये होता है कि अगर कोई बॉल छोटा या बड़ा रहता है तो गाइज मतलब जब पुश करते हैं आईसी को तो उस टाइम पे वो नीचे अच्छे से चिपक जाता है। तो ये फ़ायदा रहता है फाइनल पुश करने का, जिससे हमें पता चल जाता है कि हमारी जो आईसी है वो अच्छे से फिक्स हो चुकी है। तो गाइज़ अगर ये तरीका आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि ऐसे आने वाले जो वीडियो उनका नोटिफिकेशन आपको लगता है मिलता रहे। और गाइज़ जब भी आप कोई भी जो बोर्ड है उस पर एसएमडी से काम कर रहे होते हैं तो उसके बाद हमारा जो बोर्ड है वो मतलब थोड़ा गर्म रहता है, तो उस टाइम पे आपको बोर्ड के अंदर ना तो कोई जो बैटरी है उसको कनेक्ट करना है और ना आपको चार्जिंग कनेक्ट करना है, क्योंकि गाइस बोर्ड जब गर्म होता है तो उस पर लगे जो कैप्स होते हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं आपस में, ठीक है। और जब आप इस कंडीशन के अंदर बोर्ड के अंदर जो कोई भी चार्जिंग कनेक्ट कर देंगे या फिर बैटरी को कनेक्ट कर देंगे तो आपका जो बोर्ड है वो शॉर्ट हो सकता है, किसी भी सेक्शन के अंदर जो शॉर्टिंग है वो आ सकती है। तो इस बात का आपको खास करके ध्यान रखना है। तो एक बार हम वेट कर रहे हैं फ़ोन के आ, मतलब ठंडा होने का, बोर्ड जो है वो अच्छे से ठंडा हो जाता है तो उसके बाद हम इसको ऑन करके देखेंगे कि क्या कंडीशन रहती है। अगर हमारा फ़ोन यहाँ पे वी पी एच बना लेगा तो ऑन हो जाएगा, अगर वी पी एच नहीं बनाएगा तो हम जो अदर सेक्शन है उस पर ट्रेसिंग करेंगे। तो अभी मैं इस बोर्ड को निकाल लेता हूँ और एक बार देखते हैं। अभी हल्का सा जो बोर्ड है वो गर्म है, तो थोड़ा सा वेट करेंगे गाइज़। और तब तक गाइज़ आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि ऐसी आने वाली जो वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको लगता मिलता रहे। तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो बोर्ड है वो यहाँ पे थोड़ा नॉर्मल कंडीशन के अंदर हो चुका है। तो अभी हम इसको चेक करने वाले हैं कि फ़ोन ऑन होता है या फिर नहीं होता। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो फिर से बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले अच्छे अच्छे जो वीडियो उनका नोटिफिकेशन आपको लगता मिलता रहे। तो चलिए गाइज़ फटाफट से जो बोर्ड है उसके अंदर जो पत्ते वत्ते हैं वो सब लगा देते हैं और उसके बाद गाइज़ हम इसको ऑन करेंगे। देखिए मैं यहाँ पे बैटरी लगा देता हूँ, शॉर्टिंग भी चेक नहीं किया, डायरेक्ट हम इसको ऑन करके देखते हैं। देखिए गाइज़ फाइनली हमारा जो फ़ोन है वो यहाँ पे ऑन हो चुका है। और यहाँ पे गाइज़ जब मैंने आईसी को लगा दिया तो उसके बाद आपको शॉर्टिंग चेक करनी होती है फ़ोन के अंदर कि आईसी लगाने के बाद कोई भी जो सेक्शन है वो शॉर्ट तो नहीं हो गया, ठीक है।
तो यहाँ पे कोई भी शॉर्टिंग देखने को नहीं मिल रही, क्योंकि ऐसा अगर आप करते हैं तो गाइज़ कोई भी फ़ोन आपका डेड नहीं होगा। काफ़ी बार ऐसा होता है कि नई जो आईसियाँ होती हैं वो भी मतलब शॉर्ट होती हैं, ठीक है। किसी किसी आईसी के अंदर प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है, या फिर आप किसी बोर्ड से उठा के लगा रहे हो कोई भी आईसी, तो हो सकता है वो आईसी ही मतलब शॉर्ट हो, जो आपने बोर्ड से निकाली है पहले से शॉर्ट हो, तो ऐसे कंडीशन में आपका जो फ़ोन है वो डेड भी हो सकता है और, और भी जो फॉल्ट है वो आप, आपके फ़ोन में आ सकता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई आईसी का काम कर देते हैं बोर्ड पे, उसके बाद आपको शॉर्टिंग चेक करना चाहिए। हालांकि मैंने इसमें नहीं किया। तो गाइज़ अगर वीडियो पसंद आया तो फटाफट से लाइक कर दीजिए।